नमस्कार, वीडियो देखने से पहले कृपया हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि ऐसे मजेदार वीडियो आप हर दिन देख सके। पटना। एक मां अपने बच्चे को बिना खोपड़ी का देखकर इतना डर गई है कि वह अपना दूध पिलाने से मना कर रही है। बिना सिर और बड़ी बड़ी गोल आंखों के साथ पैदा हुआ बच्चा डेली मेल की खबरों के अनुसार बिहार के कटिहार में पैदा हुआ इस बच्चे का न तो सिर है और उसकी आंखें जरूरत से बहुत बड़ी और गोल गोल मेढक जैसी है। बच्चे का केवल सिर का आगे का हिस्सा है, बाकी खाली है, जिसमें थक्के जैसी चीज लटकी हुई है। इस अजीब बच्चे के पैदा होने के बाद उसे देखने के लिए दूर दूर से लोग पहुंच रहे हैं। हालांकि पहली बार बच्चे को देखकर हर कोई डर जाता है। बच्चे को जन्म देने वाली पैंतीस साल की खालिदा बेगम खुद भी डर गई। इसी डर की वजह से उन्होंने अपने बच्चे को दूध पिलाने से मना कर दिया था। उन्नीस मार्च को जन्मे इस बच्चे को देखकर उसकी मां सदमे में आ गई। वो कुछ समझ नहीं पा रही है। जन्म के वक्त नवजात का रंग जहां हरा था, वहीं उसके शरीर पर कछुए की तरह धारीदार आकृति बनी हुई थी। उसका सिर भी पूर्ण रूप से विकसित नहीं है। आंखें जरूरत से ज्यादा बड़ी है। अज्ञात बीमारी से गुजर रहा है बच्चा। डॉक्टरों के अनुसार मां बाप के जीन में म्यूटेशन की वजह से बच्चा ऐसा हो गया है। डॉक्टर इसे हर्लेक्विन इचकिसियोसिस बीमारी के नाम से जानते हैं।